ब्रेक के बाद स्वागत है आपका और अब बात लखनऊ पुलिस की। लखनऊ पुलिस की काली करतूत का मामला सामने आया है, जहां चौक पुलिस ने एक शख्स को चोरी के आरोप में गिरफ्तार किया था, जिसकी मौत हो गई। मौत से गुस्साए परिजनों ने शव को ट्रॉमा सेंटर में रखकर जमकर हंगामा किया। दरअसल चौक पुलिस ने 13 जनवरी को रहीम को चोरी के आरोप में गिरफ्तार किया था। इसके बाद उसकी जेल में तबीयत बिगड़ गई। वहीं परिजनों ने आरोप लगाया कि पुलिस ने उसे थाने पर बेरहमी से पीटा और उसको घायल अवस्था में जेल भेज दिया। इसके बाद जेल में उसकी तबीयत ज्यादा बिगड़ी, जिसको इलाज के लिए बलरामपुर अस्पताल भेजा गया। इसकी हालत गंभीर होने पर उसको फिर ट्रॉमा सेंटर रेफर किया गया, जहां उसकी इलाज के दौरान मौत हो गई। वहीं एसपी पश्चिम विकास चंद्र त्रिपाठी का कहना है कि आरोपी को गिरफ्तार किया गया था, जिसका मेडिकल कराने के बाद जेल भेजा गया था। जेल में तबीयत खराब होने के बाद उसे दौरे पड़ रहे थे, तभी मृतक को अस्पताल में भर्ती कराया गया था।
ये शक के जरिए पकड़े गए हैं। उसको बेल्टी बेल्ट रात भर मारी ने, दिन भर मारी, दो दिन पुलिस थाने में रखी ने।
किस किस शक किस शक में क्या अच्छा गाड़ी चोरी किस थाने का मामला पूरा है?
चोरी के शक में, गाड़ी के चोरी के, चौक कोतवाली का।
तो मौत की जानकारी अभी आपको कब हुई?
हमको कल ये मालूम हुआ कि उस वो भर्ती भर्ती परसों से था। जब जेल गया है उसके कोई बीमारी नहीं थी, कोई मरज नहीं था, उसको कैसे क्या हुआ ये मुझे कुछ नहीं मालूम।
अब पुलिस क्या कह रही है अभी?
पुलिस कह रहा है कि उनसे मानसिक।